नमस्कार दोस्तों आप लोगों का स्वागत है मेरी यूटूब चैनल S.S.C. उडान पर जिसके आप लोग जानते हैं मैंने आप लोगों के लिए current affairs तियार की हैं इलावाद high court के exam के लिए इलावाद high court के exam के लिए मैंने आपके लिए current affairs तियार की हैं इलावाद high court के exam में 8-9 सवाल current के रह रहे हैं और जो बचे currents नहीं पढ़के जा रहे हैं वो अपना loss ले रहे हैं मैं आप लोगों को 8-9 सवाल पूरे cover करा रहा हूँ अपने 4-5 lecture में कराऊंगा आप लोग इसको ध्यान से पढ़िए इसको अगर आप लोग पहले से पढ़ चुके हैं तो require revision कर लीजे आप लोगों का बुलकुल अच्छा हो जाएगा आप लोग exam में बहुत अच्छा करके आने वाले हैं आप लोगों ने अगर मेरा part first नहीं देखा है जिसमें मैंने जून महा के कराए हैं मैंने उसमें first part में अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग उसको पहले देखिए फिर next आप इस जुलाई का देखिए ठीक है अभी हम जुलाई की lecture को start करते हैं सबसे पहले हम पढ़ते हैं चर्चित दिवस चर्चित दिवस के अंदर देखिए कौन-कौन से दिवस आते हैं जो हमारे बहुत important रहते हैं कौन-कौन से important दिवस हैं पूछ सकता है कि जुन जुलाई अगस्त के ही पूछ रहा है सितंबर तक वो पूछेगा इसके बात के नहीं पूछेगा वो current affairs सितंबर जून से लेकि सितंबर के बीच के बहुत important है इसलिए मैं यह सब आपको करा रहा हूँ अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है गाईज तो आप लोग मेरे चैनल को subscribe कर ले जिससे आप लोगों को ऐसे ही latest updates मिलती रहे और आप लोग अच्छे से अच्छे marks लेके आए अपने exam में ठीके तो मैं start करता हूँ हमारा first क्या है 29 June 29 June को क्या होता है सांखिकी दिबस बनाया जाता है 29 June को क्या होना जाता है हमारा सांखिकी दिबस बनायाता है 11 July को आप सभी जानते है विष्व जन्जंक्या दिबस होता है अगर आप नहीं जानते है तो आप लोग याद कर लीजे बहुत important है 11 July को क्या होना जाता है विष्व जन्जंक्या दिबस next हमारा पंद्रे जुलाई 15 July को विष्व यूवा कॉसल दिबस 15 July को क्या बनाया जाता है हमारा विष्व यूवा कॉसल दिबस 24 July को क्या बनाया जाता हमारा आएकर दिबस आप लोग याद कर लीजे important है आ सकता है एक्जाम में next हमारा 26 July कारगिल विजे दिबस next 28 July विष्व हैपटाइटिस दिबस ये भी काफी important है विष्व हैपटाइटिस दिबस कब बनाया जाता है 28 July को कब बनाया जाएगा 28 July को विष्व हैपटाइटिस दिबस कब बनाया जाता है 28 July को याद रखिए आप अब हम लोग कुछ important निउक्तियों की बारे हम पढ़ लेते हैं कि हमारे एक्जाम के point of view से बहुत ज़्यादा important है first देखते हैं हम 21 में मुख्य चुनाव किसे निउक्तिया गया काफी important है याद रखिए अगर आप लोगों ने याद नहीं किया है तो आप लोग इसको देखिए अगर आपको मेरी PDF चाहिए तो आप लोग तो हमारे 21 में मुख्य चुनाव आई किसको निउक्तिया गया है अचल कुमार ज्योति को किसको निउक्तिया गया है अचल कुमार ज्योति को next देखते हैं क्या है राजस्व खूफिया निदेशाले का महा निदेशक किसको बनाया गया है देवी पिरशाद दासको किसको बनाया गया है देवी पिरशाद दासको राजस्व मुखिया खूफिया निदेशाले का महा निदेशाले किसको बनाया गया है देवी पिरशाद दासको आप लोग का इस कमेंट जरूर कीजिए का आप लोग को मेरी वीडियो किस तरीके की लग पहुचाता हूं नेक्स देखते हैं हमारा राश्टी आब्दा राहत बल एटी आरेफ एंडी आरेफ काफी इनपोटेंट है यह आप लोग याद रखिए राश्टी आब्दा राहत बल महान दिदी सब किसको नियुक्त किया गया है संजे कुमार को याद रखिए बहुत संजें कुमार नेक्स्ट है हमारा बोटें के उच नयाय अम पर किसको बनाए गया है किसको किसको बनाए गया रविंदर सींग ब्रेट रविंदर सिंग वहां पे क्या है उनको सिंख नियाईदिस बनायes ग़ा है पहले सिंख नियाईदिस बनाये गए WHO का headquarters कहा है जिनेमा में इसको किसको बनाया गया है महा ने दे सक टेडस एड़नम को टेडस एड़नम को नेक्स देखते हैं हम यह काफी important है भारत का पंदर में महा नियाईवादी किसको बनाया गया है केके विनु गुपाल को आप लोग याद रखिए यह काफी important है एक्जाम म भारत का पंदर में महा नियाईवादी किसको बनाया गया है केके विनु गुपाल को निधन देख लेते हैं निधन किसका हुआ है बॉलिवूर्ड अविनेतरा इंदर कुमार का निधन हुआ है निधन तो काफी थे लेकिन मुझे यह important लगा इसलिए मैं आप लोगों के लि टॉकिंग हिस्ट्री किसने लिखी है रोमिला थापर ने टॉकिंग हिस्ट्री किसने लिखी है रोमिला थापर ने इंडिया आफ्टर गांधी रामचंदर गुहा याद रखिए यह काफी इंपोटेंट है इंडिया आफ्टर गांधी किसने लिखिए रामचंदर गुहा न मेकिंग ओफ लीजेंट विद रिश्वर पाठक ने एडवाइज एंड डिशेंड वाइवी रेडी ने लिखी है नेक्स्ट ये इंपोर्टेंट है दे फीचर ओफ इंडियन एकॉनोमी विने के शरीवास्ता एवं यश्वंत सिन्हा ने लिखी है फीचर ओफ इंडियन एकॉनोमी किसने लिखी है विने के शरीवास्ता विने के शरीवास्ता एवं यश्वंत सिन्हा नेक्स हम योजनाएं देख लेते हैं कि 60 वर्षके हों और या उधिक होंगे तो उनको पैंसन दी जाएगी किस योजना के तहित है पिर्धान मंत्री वह बंदना योजना काफी इन्पोटेंट है आप लोग याद रखिये अगर आप लोग याद नहीं हो रहा है मेरी एक बार वीडियो और देखिए आप लोग 믿 next है पत्रथी केंवेत्वा नदी जोड़ो परयूजणा किन दो राज्यों में बारवार इसली रिपीट कर रहा dummy किन लोगों के दिमाख में बैठ जाये और आप लोगों अच्छे से याद हो जाये आप लोग बूल और केन वेदवर नदी जोड़ो परियोजना किंदो राज्यों से संबन्द है उत्तर प्रदेश वा मद्धिप्रदेश से हम अवाड देख लेते हैं अवाड क्यार मिलेते इस महिने में अठारमा आईफा आवार्ट मिला था, जुलाई में हमारे सर्विसेस्ट अविनेत्रा किसको चुना गया था, साइद कपूर को किस मूवी के लिए, उड़ता पंजाब के लिए, अविनेत्री देख लेते हैं कौन सी अविनेत्री रही थी, सर्विसेष्ट अलियाबट उड़ और पंजाब के लिए मिलाता इनको भी निर्देशक कोन था है। अनिरुद द्रॉय चौधरी किसके लिए पिंक मूवी आई थी अनिरुद द्रॉय चौधरी की इसमें ने सर्विसेश्ट पूपन से थी नीरजा है याद रखी कि नीरजा सब से सर्विसेश्ट फिल्म रही थ में आइफ आवाड की नेक्स देख लेते हैं कुछ महतपूर कुश्चंस यह महतपूर पेशनल लिये हैं मैंने इन में से जरूर एक नए कुश्चं आएगा आप लोग याद रखिए भारत द्वारा पहली बार किस देश से कच्छा तेल आयात करने का समझोता किया है अमेरिक सौर ए उर्जा ट्रेन कहां से कहां तक चलाने की गुश्चन गी है तो कहां से कहां तक चलाने की गुश्चन गी है सराहे रोहली देरली से हरयाना तक सराहे रोहली से फारुक नगर तक नेक्ट देखते हैं क्या है IMF द्वारा जुलाई 2017 में जारी वर्ड एकोनोमिक आउटलुक अपडेट के अनुसार भारत की जीटीपी व्रद्धी कितनी रही है 7.2 पृतिसत रही है खेल से सम्मंदित कुछ देख लेते हैं भारत वर्ष 2018 में महिला विश्व मुक्यवाजी चेंपियन की वेज़मानी करें 2018 में कहां करें महिला विश्व मुक्यवाजी होगी यहां पर और पुरुस की विश्व मुक्यवाजी भारत में पहली वर कभ होगी 2021 में होगी कहां होगी नई दिल्ली में यह question है आप लोग याद रखी important question है यह आप जो पुरिस्की होगी वो 2021 में होगी नई दिल्ली में और जो महिला की विश्व मुक्यवाजी होगी वो कहा होगी 2018 में होगी भारत के अंदर next question है हमारा BCCI ने जुलाई 2017 को भारती किर्केट टीम के कोच की नियुक्ति किसको की है रवीश श्रीवास्तव अगर आप लोग किर्केट से रुची रखते होगे तो आप लोगो अच्छे से पता हुआ किसको चुना गया है कोच भारत का रवीश श्रीवास्तव next है हमारा सर्वर्देक रण बनाने वाली महिला किर्केटर कौन बन गई है मिधाली राज बन गई कितने रण मनाए है न 6028 रण मनाए कितने बनाए है चेजार 28 रण मनाए है कुछ यूपी स्पेसल से भी मैंने लिए है यूपी से क्या क्या पूचा जा सकता है वो सारे सवाल लिए है मैंने 12 जुलाई 2017 को राश्टिय बीच अनुसंदान एवं प्रिदिकरण केंदर परिशर में अंतराश्टिय चावल अनुसंदान संस्तान कहां इस्थापित करने की मंजूरी दिये बनारस में बनारसी में कहां दी गई है बनारसी में एक वार और देख लेते हैं जो राश्टी बीच अनुसंदा निवम परिच्छन केंद परिशद है उसको अनुसंदी इस्थापित करने काम उजुरी दी गई है बनारसी में आप याद रखी इन्पोटेंट है next देख लिते हैं हमारा क्या है UP Real Estate Regulatory Authority ने कौन सी वेब साइट लॉंच की है? रेरा याद रखी इन्पोटेंट है यह आ सकता है रेरा कौन सी वेब साइट लॉंच की है? रेरा देश में सबसे बड़े ताजे पानी की मचली है घर ताजे पानी की मचली घर कहां इस्तापित किया गया है जारकंड में याद रखी इन्पोर्टेंट है कहां इस्तापित किया गया है ताजे पानी की मचली है जारकंड के इंदर next तेक लेते हैं क्या है हमारा यातायाद नियंतरन के लिए रोबर्ट का उपयोग करने वाला पहला भारत का ऐसा कौन सा सहर है जहां पर पहले बार रोबर्ट यूज होंगे यातायाद के लिए वो कहा होंगे इन दौर में मद्धेपरदेश में important question है याद रखिए मैंने कुछ महतपूर तत्वी लिए हैं जो कि आपके exam में पूछ लेता है पिछले exam में पूछा भी गया था मैंने उसमें भी वीडियो में दिया था लेकिन और लोगों ने ध्यान नहीं दिया इस वार फिर में लेके आया हूँ आप लोग अच्छे से ध्यान रखिए चीनी उत्पादन में पिर्थम इस्थान किस देश का है ब्राजील का है भारत का कौन सा इस्थान है दूसरा इस्थान है याद रखिए इंपोर्टेंट है काफी पहला इस्थान किसका है चीनी में ब् दूसरे नमबर पर उत्तरपर्देश है, तीसरे पर आंदरपर्देश है, आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे, मैं आपको थोड़ा स्ट्रेजी की बराएं बता दूँ, आप लोग का एक्जाम है, छे दिन रह गए हैं, आप लोग अच्छे से तियारी कीजिए, अगर आ आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं, और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, आप लोग उसको कमेंट में लिखकर बताएं मुझे, ओके, गुडबाई, हैव नाइस जे, तो अलफ यू,